Hello student, welcome back to my channel. तो ये Part2 है आपका alegendofnorthland का। इसका Part1 मैं डिस्क्रिप्शन पे आपको दे दूंगी, जिसमें आपका फुल एक्सप्लेनेशन है with rhyming scheme, literary device, everything is this. इस वाले पार्ट में हम समरी और उसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम बर्बाद करें सीधे इसकी समरी पे चलते हैं। The poem is a legend about an old lady who angered Saint Peter because of her greed. Legend student, मैंने आपको बताया था कि हिस्टोरिकल स्टोरी के उसमें कहा जाता है। तो जो ये पोएम है वो किसके ऊपर है? एक ओल्ड लेडी के ऊपर है जिसने किसको गुस्सा दिला दिया था? saintpeter को। किस वजह से? अपने ग्रीड की वजह से, अपने लालच की वजह से। The story goes on like this. Story इस तरीके से जाती है कि वन डे, एक दिन क्या होता है, Saint Peter was preaching around the world and reached the door of a cottage where this woman lived. Saint Peter preach मतलब होता है टू गिव रिलीजियस टॉक, उपदेश देना। तो वो घूम रहे होते इधर उधर और कहाँ पहुँचते हैं? एक कॉटेज के बाहर पहुँचते हैं जहाँ पे ये औरत रहती है। She was making cakes and baking them on a hearth. वो केक बना रही होती है और उन्हें कहाँ बेक कर रही होती है? हर्थ पे। हर्थ क्या होती है? एक फायर प्लेस होती है जो आपकी कुकिंग के लिए यूज़ किया जाता है। Saint Peter was fainting with hunger, और saintpeter जो थे वो उनको इतनी ज़्यादा भूख लगी थी कि वो उस वजह से बिल्कुल बेहोश होने की हालत में इतने ज़्यादा थक चुके थे। He asked the lady to give him a piece of cake. उन्होंने क्या करा, उस लेडी से कहा कि वो उसको एक पीस ऑफ केक दे दे, यानी कि केक का एक छोटा सा टुकड़ा ही दे दे। The cake that she was baking then appeared to be too big. वो जो भी केक बेक कर रही थी वो उसको बड़ा लग रहा था। So she did not give him that instead. उसने उसको कुछ नहीं दिया। एंड इंस्टीड मतलब होता उसके बजाय उसने क्या करा, she baked another smaller one, फिर दूसरा एक और बेक करने लगी उससे छोटा। That also appear to be big, so she did not give him that also. तो उसको लगा जब उसने वो बेक करा तो वो भी उसको बड़ा लग रहा था, यानी दूसरी बारी भी जो उसने बेक करा वो भी उसको बड़ा लगा तो उसने वो भी नहीं दिया। The second time she bake yet another smaller cake. उसने फिर से छोटा एक कोई केक बेक करा, but found it too big to give away. लेकिन उसे फिर लगा कि भाई ये तो दो बड़ा लग रहा है, ये नहीं देना चाहिए, मतलब दो बार वो नहीं दे चुकी है। In the third attempt she took an extremely little scrap of dough and rolled it flat. Scrap होता है लिटिल अमाउंट में। तो लास्ट वाले अटेम्प्ट में यानी कि थर्ड अटेम्प्ट में वो क्या करती है, बहुत ही छोटा सा एक पीस अगर मैं कहूँ वो लेती है डो का और उसे रोल्ड करती है और फ्लैट करती है। जैसे वेफर होता है ना आपका, इस तरीके से समझ लो बहुत ही ज़्यादा उसे फ्लैट कर देती है। She had it as thin as paper but was unable to part with that also. उसने बिल्कुल उसे वेफर की तरह कर दिया था और फिर उसे भी बेक करती है, लेकिन फिर उसे क्या लगता है, नहीं यार ये भी शायद बड़ा लग रहा है, ये भी नहीं देना चाहिए। This angered Saint Peter a lot, और इस वजह से saintpeter को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है क्योंकि उन्होंने बस उसे एक पीस ऑफ केक मांगा था एंड वो इतना ज़्यादा उसके अंदर ग्रीड है कि वो तीन बार बेक कर चुकी है फिर भी उसे लग रहा है कि ये ऐसे नहीं देना चाहिए, मतलब फ्री में वो कुछ देने को तैयार नहीं है, अपनी तरफ से वो किसी को कुछ हेल्प करने को रेडी नहीं है because of just of greed. He said that she was not fit to live in human form and enjoy food and warm. वो और क्या कहते हैं कि वो जो लेडी है वो बिल्कुल डिज़र्व नहीं करती है एक ह्यूमन बीइंग होना और क्या एंजॉय करना जो ह्यूमन बीइंग करते हैं, फूड हो गया, वार्मथ हो गया, shelter, everything. He cursed her and transferred her into a woodpecker bird. वो उसे कर्स करते हैं, श्राप देते हैं और उसे किसमें बदल देते हैं, एक वुडपेकर बर्ड में बदल देते हैं। Who had to bore in hard dry wood to get it scanty food. Scanty होता है लिटिल में और बोर होता है student to make a hole with the help of a tool और डिगिंग। मतलब वो क्या करते हैं, जब उसे बदल देते हैं वुडपेकर बर्ड में, तो वो चिड़िया को दिन भर बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है सूखे जंगलों में और अपने के लिए छोटा-छोटा अमाउंट खाना बचाने के लिए। She can be seen in the trees all day boring and boring for food. अब वो हर जगह दिखती है, बोरिंग यानी कि वो खटखट खटखट जैसे करती है ना वुडपेकर, उस तरीके से करते हुए आपको वो हर जगह दिखती है अपने भोजन के लिए। तो ये थी इसकी छोटी सी समरी। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट इसके क्वेश्चन आंसर की। Which country और countries do you think the Northland refers to, यानी कि आपको क्या लगता है कि कौन सी कंट्री या फिर कौन सी कंट्रीज उस नॉर्थलैंड के अंदर आती है अगर हम बात करें तो। So the Northland refers to the region around the North Pole. तो बेसिकली जो नॉर्थलैंड का रीजन होता है, जो जिसे कहा जाता है, वो नॉर्थ पोल के आसपास का जो एरिया होता है जो काफ़ी ज़्यादा ठंडा होता है, विच इज़ एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली मतलब बहुत ज़्यादा। It could be any country, कोई भी कंट्री हो सकती है, जैसे रशिया हो गई, कनाडा हो गई, आपकी ग्रीनलैंड हो गई, नॉर्वे हो गई, एक्सेट्रा। सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, what did Saint Peter ask the old lady for, what was the ladies reaction. यानी कि saintpeter क्या कहते हैं लेडी से और वो उसका रिएक्शन क्या होता है। Saint Peter ask the lady to give him a cake, वो उससे कहते हैं कि वो उसे केक दे, एज ही वॉज हंग्री, क्योंकि वो बहुत भूखे थे। The lady did not give him a cake, lady कोई केक नहीं देती, out of the one she had baked, यानी कि जो उसने बेक करे हुए होते अपने स्टोर में, उससे वो एक टुकड़ा तक नहीं देती है उनको। इंस्टीड इसके बजाय वो क्या करना शुरू कर देती है, she baked a smaller one for him, वो उनके लिए और छोटा, जितना छोटा हो सकता है उतना वो बेक करना नया शुरू कर देती है। How did he punish her, वो उसे कैसे पनिश करते हैं? He punish the selfish lady, वो उसे कैसे पनिश करते हैं? By turning her into a woodpecker bird that had to bore into the dry wood all day to get some water और फूड और shelter, we can say that. तो वो उसे कैसे पनिश करते हैं? वो उसको बदल देते हैं, उस ओल्ड लेडी को किसमें बदल देते हैं? उसको वुडपेकर बर्ड में बदल देते हैं, ताकि उसको दिन भर अपने के लिए मेहनत करने पड़े, छोटे छोटे खाने के लिए भी उसको बिल्कुल दिन भर वो बोरिंग करना पड़े। बोरिंग होता है to make a hole with the help of a tool, इधर you can take it. Next देखिए स्टूडेंट क्या है, how does the woodpecker get her food, कैसे वुडपेकर को अपना खाना मिलता है? The woodpecker get food by boring holes in the wood. Wood होता है यानी लकड़ी की बात हो रही है यहाँ पे, तो जो दिन भर वो क्या करती है, बोरिंग करती है एक तरीके से, तो उसको लकड़ी में से उसका एक तरीके से खाना मिलता है। तो उसमें do you think that the old lady would have been so ungenerous if she had known who Saint Peter really was, what would she have done then. यानी कि अगर उस ओल्ड लेडी को पता रहता कि saintpeter कौन है, तो क्या वो जैसा उसने करा था क्या उनके साथ वो करती है? जेनरस का ऑपोजिट है अनजेनरस, यानी कि काइंड, दयालु, उसके ऑपोजिट बिल्कुल।
तो वो, वो क्या करती अगर वो उसको पता होता। If the old lady knew who Saint Peter was, अगर ओल्ड लेडी को पता होता कि saintpeter एग्जैक्टली है कौन, then she would not have been ungenerous, तो वो ऐसे नहीं होती जैसे उसने करा था, बिल्कुल दयालु होती, एक तरीके से काइंड हार्टेड होती उनकी तरफ, ऐसे बिल्कुल ही बेकार की तरह रिएक्ट नहीं करती और सेल्फिशनेस में भी नहीं दिखाती। ऑन द अदर हैंड इसके बजाय वो क्या करती, she would have served him well for the fulfilment of her greedy desire. Desire यानी कि इच्छा, वो उनको बहुत अच्छे से सर्व करती ताकि क्या पता वो उसको कोई अच्छी सी ब्लेसिंग दे देते जिससे वो अपने ही ग्रीडी यानी कि अपना ही जो उसके लालची डिज़ायर थे उनको वो पूरा करती। Is this a true story? Which part of this poem do you feel is the most important? क्या आपको लगता है ये सच्ची कहानी थी? It's not a true story, ये कोई सच कहानी नहीं है। The point of the story where the woman is turned into a woodpecker bird is the most important. और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण किस्सा कौन सा था इस पूरी पोएम का अगर हम बात करें स्टोरी का एक तरीके से, तो तब था जब वो वुडपेकर में कन्वर्ट हो जाती है, वो जो ओल्ड लेडी होती है। दिस इज सो बिकॉज, ये क्यों होता है? Because punishment teaches everyone the lesson to be generous. Punishment हमें कहीं ना कहीं सिखाती एक तरीके से, हर किसी को एक सीख देती है कि हमें ज़िंदगी में दयालु होना चाहिए, काइंड हार्टेड होना चाहिए, उदारवादी होना चाहिए। सो हमें कभी भी ग्रीडी नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, What is a legend? Why is this poem called a legend? Legend क्या होता है और क्यों इस पोएम को लेजेंड कहा गया है? So a legend is a popular story from the past which is believed to be true but can not be verified. यानी कि लेजेंड एक बहुत ही, अगर मैं बात करूँ, प्रसिद्ध एक कहानी होती है पास्ट से, जो हम बिलीव तो करते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता कि हम उसको सच माने या ना माने। यानी कि हम उससे, अ, बिलीव तो करते हैं कि वो सच्ची हो सकती है लेकिन हम उसे वेरीफाई नहीं कर सकते। इट कंटेन्स अ मॉरल, ये एक मॉरल, एक शिक्षा, अ, इसके अंदर होती है, which is narrated to the children to teach them moral values, जो बेसिकली बच्चों को बताई जाती है ताकि वो इससे क्या सीखे, वो इससे एक मॉरल वैल्यूज सीखे। तो ये था स्टूडेंट Part2 का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करती हूँ कि आपको एक्सप्लेनेशन क्लियर हो गया होगा और अब आपको इस पोएम में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से सारे क्वेश्चन निकाल लोगे इस पोएम के। और अगर कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या मेरे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक्स दिए हैं, आप मुझे डायरेक्टली वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहे।